आकलन है कि तक्रीबन 50 करोड लोग हैं पूरे भारत में जो मोबाइल को इस्तिमाल करते हैं इंटरेट इस्तिमाल करते हैं और तक्रीबन 33 करोड लोग हैं जो सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं अब 25 पर्सेंट भारत की आबादी अगर सोशल मीडिया पर एक्टिव है तो जुरूर यह एक बड़ा इंटरेस्टिंग अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग एक फीचर है जो लाज़ेस्ट कंजूमर आफ इन्फरमेशन विच इस अन सोशल मीडिया सुड़नी रेलाइज़ेस कि वो कॉंटेंट बना सकते हैं और हम सब अपने अपने जीवन में हीरो हैं अपनी लाइफ के अपने अनौस पहुस में जो रहते हैं उन सब में हम हीरो हैं और क्यों नहों तो हम अपना content सोशल मीडिया पर डालना चाहते हैं और उसी कारण से सोशल मीडिया के ओपर content बढ़ता जा रहा है और सोशल मीडिया अपने आप में interesting भी होता जा रहा है अब कितना मज़ा आता है सुबह सुबह बिना नहाए दोए बाल बिखरे में निकर में बैठे सोशल मीडिया के ओपर आप बात करते हो और कोई बोलता है आप लगते कैसे हो तो तुरंद पुरानी Photoshop एक अच्छी से फोटो आप भेज देते हो कितना आसान हो जाता है काम और कितना मुश्किल हो जाता है काम अगर किसी के साथ बैठ कर चर्चा करने हो यहाँ चर्चा जो हो रही थी उसी से पता लग रहा था ना कि कितना मुश्किल हो जाता है चर्चा करना किसी दूसरे का कोई opinion को समझना और जब रक्ती सामने होता है तो कहीं न कहीं यह तहजीब भारत की आजाती है कि उसको उसका भी विचार सुनना पड़ जाता है और जिस तरह से हम जब दूसरों का घर में विचार सुनते हैं जब घर में बैठते हैं चाई पीते हैं कॉफी पीते हैं बाच्छीत होती है दूसरे का विचार सुनना पड़ता है और कहीं न कहीं किस कारण से वह opinion बनता है उसको आगे ना बढ़ाया जाए उसको वहीं रोख दिया जाए और जादातर जब हम ग्रूप में बैठके बाच्छीत करते हैं तो abuses का इस्तेमाल नहीं करते हैं लेकिन वहीं जब वापस सोशल मीडिया पर आते हैं तुरंत conversation को cut off कर देना या एक second के अंदर अपना opinion दे देना और दूसरे के opinion को trash कर देना आसान हो जाता है और यही कारण है कि सोशल मीडिया के ओपर जो आम हम जीवन के अंदर जो तैजीर जो व्यभार जो हम सीखते हैं वो व्यभार सोशल मीडिया पर दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती अब यही एक तरह से एक अपनियाब के अंदर एक बहुत बड़ा challenge है और चुनौती है जब सामने कोई बैठता है और उसकी कोई तकलीफ होती है तो हम साहनूबती दिखाते हैं लेकिन सोशल मीडिया पर अगर किसी को तकलीफ होती है तो वह जलूस हो जाता है और जब जलूस किसी ऐसे व्यक्ति का निकल रहा हो जिसका idea जिसकी philosophy जिसका opinion हम से अलग हो तो कितना मज़ा आता है पिर उसके अंदर सब लोग जुब जाते हैं उस जलूस को और भी बड़ा बनाने में यही चीज है यहाँ पर जो चर्चा हो रही थी यह दो विचार धाराओं में चर्चा हो रही थी यह लड़ाई इस दो विचार धाराओं के नहीं है बहुत से देश हैं बहुत से लोग हैं ऐसे जो भारत को मजबूत नहीं करना चाहते नहीं बनने देना चाहते ये corporate लड़ाई corporate जगत की भी लड़ाई होती है social media के अंदर किस तरह से किसी corporate sector को आगे न बढ़ने दिया जाए उसी तरह से आप देखिए एक ऐसा जन्म समूँ जहां पर हजारों corporate हो उनके उपर अगर युद करना हो तो कितना आसान है युद करना जब हम सेना में शुरू शुरू में गये ते 20 साल हो गये बसे जादा तो हम परते थे कि जब युद होता था युद होने से पहले हवाई जाज उडाये जाते थे दूसरे देश के उपर और pamphlet फैके जाते थे वहाँ से या गुप चुप करके कोई रेडियो स्टेशन लगाया जाता था जो रेडियो स्टेशन एक दूसरी विचारधारा उस देश में चालू कर सके वो काम कितना मुश्किल था कि हवाई जा जोडाओ pamphlet फैको ताकि pamphlet नीचे जब जाएं और को मिले तो उनके बीच में अपने leaders के प्रती अव विश्वास हो जाए लाक ओफ faith in the country and in the leadership उसी तरह से रेडियो स्टेशन एक सरप्शिसली चुपचाप से रेडियो स्टेशन लगाया जाए कितना मुश्किल काम था आज कितना आसान काम है आप सेना की बात करते हो जो वरदी पहन के पूरे देश की रक्षा करते है कोई समुधर के अंदर है कोई समुधर के ऊपर है कोई बरफीले पाड़ों के ऊपर है वो तो physical entry को रोक रहे है physical entry किसको जरुवत है आज physical entry की कोई जरुवत नहीं है जब 5th generation of warfare पूरे के पूरे दुनिया में आ चुका है फर्स जेनरेशन ऑव वार्फेर फर्स जेनरेशन ऑव वार्फेर था जब गुथम गुथा की लड़ाई होती थी सेकेंड जेनरेशन ऑव वार्फेर था जब ट्रेंचेस खोदी जाती थी मशिन गन का इस्तेमाल होता था थर्ट जनरेशन अव वार्फेर आया जहां इंडस्ट्री शामिल हो गई टैंक्स और हेलिकॉप्टर्स और मोबिलिटी आ गई लड़ाई के अंदर फोर्थ जनरेशन अव वार्फेर से हम अभी युद्ध कर रहे हैं और युद्ध करते करते फिफ्ट जनरेशन अव वार्फेर आ गया है फोर्थ जनरेशन अव वार्फेर इस जहाँ आर्मी को लड़ाई करने की जरुवत नहीं है मिलिश्या लड़ाई करती है एड़ोक वारियर्ज लड़ाई करते है आपके दाम से कोई दूसरा लडाई करता है यह है फूर्थ जेनरेशन लडाई जहाँ टेरिरिजम होता है यह फूर्थ जेनरेशन लडाई सेना को तो सरहत पार ही नहीं करनी पड़ती और उस फूर्थ जेनरेशन के लड़ाई में फिफ्ट जेनरेशन लड़ाई अब शामिलाग हो गई है जहां घर बैठे बैठे हर एक के बात्रूम तक मेसेज पहुंचता है और आपकी विचारधारा बदलने की कोशिश करी जाती है ताकि आप वही देश के अंदर देश की जो ताकत उसी देश की जो ताकत है जो नौजवानों की ताकत है वही उस देश के खिलाफ हो जाए जो देश ये करना चाहेगा उसको कितना मज़ा आएगा ये करने में कुछ नहीं करना सिर्फ उंगली हिलानी है और जिस तरह से फेक निउस की बात हो रही थी मैं फेक निउस का सिर्फ मैंने लेवल एलिवेट करा है क्योंकि आज भारत को जानने की जुरूरत है कि जो फेक निउस की जो लड़ाई जो यहां चर्चा हो रही थी ये दो विचारधाराओं की नहीं उससे कहीं उपर उठकर देश को कमजोर बनाने की विचारधारा है ये सबसे बड़ी जो समस्या है चाहे BBC हो चाहे कोई भी हो जो यहां तर्क वितर्क हो रहा था मैं उस पे नहीं जाऊँगा इंडिजिल केसिस पे नहीं जाऊँगा मैं जो सिर्फ इस पे जाऊँगा एक उधावन देता हूँ आपको 2013 के अंडर शाइद बैंगलोर में हुआ था कोई नौर्थीस्ट के जो स्टुडेंट से उसके उपर कोई ट्वीट शुरू हुआ और उसके बाद ऐसा एक माहौल बनिया कि नौर्थीस्ट के जितने भी स्टुडेंट से उनको वहाँ से एक्सोडस करना पड़ा हुआ था या नहीं हुआ था हुआ था ना तो यह हकीकत है ना डिजिटल लाइफ कनवर्टिंग इंटो रेल लाइफ डिजिटल इशू कनवर्टिंग इंटो रेल लाइफ प्रब्लम बड़े सारे केसे से अब 2009 के अंदर एक कानून पास हुआ था हमारी अभी जो सरकार उसके बारे में बहुत कुछ कहा जाता है इंटोलरेंट शब्द कई सारे शब्द इस्तेमाल होते हैं लेकिं 2009 में एक एक्ट पास हुआ था जिसके अंदर ये कहा गया कि अमेंडमेंट लाया गया आइटी एक्ट 2000 के अंदर 2009 में और उसमें कहा गया कि कोई भी offensive language अगर हो जिसका purpose annoyance या inconvenience हो या injury हो तो आपको तीन साल की कम से कम जेल हो सकती है और उसका इस्तेमाल भी हुआ कई सारे उधारण है मार्च 19 2015 पे 11 वी कक्षा का एक रामपूर का student उस समय के जो एक मंतरी थे वहाँ पर आजम खान साव उसके ओपर facebook पे कुछ लिखा उसको जेल हो गए उसी तरह और भी कई सारे cases है CID ने arrest करा एक लड़के में ये लिखा कि जो cyclone hood है वो भगवान की या अल्भा की आपके उपर एक श्राफ है क्योंकि आपने YSR को vote नहीं करा उसका विचार भारा था लेकिन उस विचारदारा पर उसको जेल कर दिया गया ऐसे कई सारे कई सारे उधारा है इंटरनेट बना किसलिए था इंटरनेट बना था एक free world के लिए जहां पर आपके ideas free हो और किसी भी उस समय 1960s के समय जो जिस तरह का Soviet Union होता था या जिस तरह का Cold War चल रहा था ऐसी कोई बंदिश नहों आपके उपर बिल्कुल free विचारदारा हो आज कहीं ऐसा नहों कि वही free विचारदारा हम सब को खाने के लिए वापस आ जाए तो इसलिए the best option is self regulation बहुत ज़रूरी है यह मीडिया के बहुत सारे यहां पर executives यहां बैठे चर्चा कर रहे थे मीडिया का वियंतरन किस तरह से होता है self regulation से होता है उनका पहले तो मीडिया organization खुद उसके बाद BCCC Entertainment के लिए NBSC News के लिए यही सब अपना self regulation करते हैं और वहां से भी नहीं रुपता तो फिर सरकार की inter ministerial committee होती है but this is a fact that we have to learn to self regulate also we have to be able to control and not participate in any news which you feel is fake news और खास तोर से यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं और यह मैं बात खास तोर से कर रहा हूँ भारत के लिए आप दूसरे देशों में जाईए वहां पर अपनी जब बात होती है देश की बात होती है तो पूरा का पूरा जंसमू पूरा का पूरा मीडिया एक हो जाता है कि हाँ अपने देश के में सुधार लाने को तयार है में अपने देश को नीचा दिखाने के लिए हम तयार नहीं है इस तरह के विचारदारा आती है कि हमारे देश में क्यों नहीं आती ये बहुत ज़रूरी है क्या हम जब अपने देश को नीचा दिखाना शुरू करते हैं तो क्या हमारी economy damage नहीं होती क्या हमारा culture क्या हमारा ethos हमारी परमपरा क्या वो damage नहीं होती तो media houses या social media पर कमसे कम हम इतना ध्यान जुरूर दें कि जो ख़बर चल रही है उसमें कितनी सच्चाई है और अगर सच्चाई नहीं है तो उसको फेस करना बहुत जरूरी है आपने से कितने है जब कभी इस फेक नियुज आती है तो तुरंट उसका सामना करते हैं ये बहुत जरूरी है अगर सेना सरहद के उपर हमारी रक्षा करती है तो सरहद के अंदर देश के अंदर हमारी रक्षा कौन करेगा और अगर आप नहीं रक्षा करेंगे तो कोई बाड़े पर आकर रक्षा नहीं करने वाला जब फेक नियुज को आप देखते हैं कोई भी fake news हो आपको जब ये आप confirm हो जाता है कि ये fake news है उसका सामना करना बहुत ज़रूरी है जहां पर भी आपको लगता है कि misleading news है देखे पूरी तरह से news उल्टी नहीं होती ये कुछ लोग जो खबरे लगाते हैं वो बड़े बड़े interesting अंदास से खबरे लगाते हैं खबरों को बस थोड़ा सा twist करा जाता है खबरों के अंदर content सही होता है लेकिन headline को थोड़ा सा twist कर दिया जाता है और जब headline थोड़ी सी twist होती है तो कहानी पूरी बदल जाती है क्योंकि 90% से जादा लोग headline से नीचे नहीं जाते फो headline देखते हैं और अपना मन बना लेते हैं आप जब इस तरह की misleading news सुने देखें तो तुरंट social media पर आकर उसको पूरी तरह से खतम करें उसको face to face आकर उसको challenge करें उसको चुनोती दे और ऐसे लोगों की आवाज बढ़नी बहुत जरूरी है क्योंकि जब ऐसे लोगों की आवाज बढ़ती है जो जो contemporary media है वो contemporary media को भी बैठ के सुनना परता है यह जिदने भी television channels के यहाँ पर लोग बैठे थे और जो television channels यहाँ पर record कर रहे हैं उन सबके अधिकारी कर्मचारी ग्यारा बजे दस बजे जब भी उनकी सुबह की बैठक होती है उसके अंदर सारी खबरें का आकलन करते हैं और खबरों का आकलन करने के साथ साथ यह भी पूछते हैं कि social media पे क्या trending है क्या आगे चल रहा है आज आपकी आवाज को उनको मानना पड़ रहा है इसलिए आपकी आवाज बहुत स्ट्रॉंग हो गई है social media पे आप जितनों भी हो आपकी आवाज बहुत स्ट्रॉंग हो गई है और it has the capacity to kill any fake news that is generated and also to kill any fake news that is whether on contemporary media or on social media that is the strength of today's speaking आपकी आपकी